चैत्य गुरु भीतर का आध्यात्मिक गुरुवार एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से चैत्य गुरुवार वह है जो भीतर से विवेक, ज्ञान और मार्गदर्शन देता है। इस कथन के पीछे तर्क यह है कि भगवान भगवान कृष्ण प्रत्येक जीवित इकाई के भीतर हमारी आत्मा के ठीक बगल में परमात्मा के रूप में बैठे हैं। जितना अधिक हम शास्त्रीय आदेशों का पालन करते हैं और वैदिक जीवन शैली अपनाते हैं, उतना ही अधिक हमारी आत्मा भौतिक प्रकृति की पीड़ा से मुक्त होती है और उतना ही अधिक हम कृष्ण के प्रिय बन जाते हैं। कृष्ण ने bhagavad gita में कहा है कि वे अपने भक्तों को उनके प्रति समर्पण के अनुसार मार्गदर्शन करते हैं, इसलिए जितना अधिक हम कृष्ण के प्रिय बनते हैं, उतना अधिक हमें उनसे मार्गदर्शन मिलता है। भौतिक दृष्टि से, जिसे हम कभी-कभी अपनी वृत्ति, आंतरिक भावनाएं के रूप में महसूस करते हैं, वह वास्तव में भीतर का परमात्मा है जो हमें निर्णय लेने के लिए मार्गदर्शन करता है। इसके अलावा यदि हम बहुत ईमानदार हैं, तो भगवान कृष्ण हमारी भक्ति सेवा को तेजी से बढ़ाने के लिए बाहरी मार्गदर्शन के लिए एक आध्यात्मिक गुरुवार भेजते हैं। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स चैत्य गुरु आध्यात्मिक गुरुवार श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। भगवान की दया से एक भक्त में भगवान के सभी अच्छे गुण विकसित हो जाते हैं, क्योंकि एक भक्त कभी भी अज्ञान के अंधेरे में नहीं रह सकता। एक पिता अपने बेटे को ज्ञान और अनुभव देने के लिए हमेशा उत्सुक रहता है, लेकिन बेटा चुन सकता है कि उसे ऐसे निर्देशों को स्वीकार करना है या नहीं। एक विनम्र भक्त स्वचालित रूप से ज्ञान की सभी जटिलताओं से अवगत हो जाता है, क्योंकि भगवान भीतर से ज्ञान के स्वयं प्रकाशित दीपक से उसकी अज्ञानता को दूर कर देते हैं। मुकुंद माला स्तोत्र पाठ एक। कर्मी कभी भी ऐसे किसी भी चीज को स्वीकार करने के लिए सहमत नहीं होते हैं जो प्रत्यक्ष रूप से समझ में नहीं आती है, और ज्ञानी केवल परिकल्पनाएं प्रस्तुत करते हैं। हालांकि वैष्णव भगवान के अनन्य भक्त प्रत्यक्ष इंद्रिय बोध या मानसिक अटकल द्वारा ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया का पालन नहीं करते हैं, क्योंकि वे सर्वोच्च भगवान के सेवक हैं। भक्तों को ज्ञान सीधे भगवान से प्राप्त होता है, जैसा कि वे bhagavad gita में बोलते हैं, या कभी-कभी वे इसे चैत्य गुरु के रूप में भीतर से प्रदान करते हैं। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला सात दशमलव छह छह। एक क्षेत्रविद या शरीर का ज्ञाता अर्थात परमात्मा या परमात्मा व्यक्तिगत आत्मा को निर्देशित कर रहा है। जब हम सही ढंग से परमात्मा की दिशा अपनाते हैं तो हमारा जीवन सफल हो जाता है। वह भीतर और बाहर से निर्देशन कर रहा है। भीतर से वे चैत्य गुरु या हृदय के भीतर बैठे आध्यात्मिक गुरुवार के रूप में निर्देश दे रहे हैं। परोक्ष रूप से वह स्वयं को आध्यात्मिक गुरुवार के रूप में प्रकट करके जीव की सहायता भी कर रहा है। दोनों ही तरीकों से भगवान जीव को निर्देश दे रहे हैं ताकि वह अपनी भौतिक गतिविधियों को समाप्त कर सके और घर वापस भगवान के पास वापस आ सके।
श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो दो सैंतीस। श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर टिप्पणी करते हैं कि जब तक कोई व्यक्ति भगवान के परम व्यक्तित्व से प्रेम करने में अत्यधिक उन्नत नहीं हो जाता, वे उन्हें वैसे नहीं देख सकता जैसे वे हैं। फिर भी यदि कोई आध्यात्मिक गुरुवार द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों पर कायम रहता है तो किसी न किसी तरह वह भगवान के परम व्यक्तित्व के साथ जुड़ जाता है। चूँकि भगवान हृदय में हैं, वे एक ईमानदार शिष्य को भीतर से सलाह दे सकते हैं। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो आठ इक्यावन। किसी को अपने ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं लेनी चाहिए, बल्कि भगवान के प्रति समर्पित आत्मा होना चाहिए, जो तब उसे चैत्य गुरु या आध्यात्मिक गुरुवार के रूप में श्रुत लेख लेंगे। भगवान एक भक्त को भीतर और बाहर से मार्गदर्शन करने में प्रसन्न होते हैं। चैतन्य चरितामृत आदि लीला आठ दशमलव सात नौ। भगवान सभी बद्धात्माओं के परमात्मा, आध्यात्मिक गुरुवार और पूजनीय देवता हैं। कृष्ण न केवल सभी जीवों के लिए सर्वोच्च पूज्य देवता हैं, बल्कि वे गुरुवार या चैतन्य गुरु परमात्मा भी हैं, जो जीव को हमेशा अच्छी सलाह देते हैं। दुर्भाग्य से जीव परम पुरुष के निर्देशों की उपेक्षा करता है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला बीस दशमलव एक एक नौ। मन को किसी श्रेष्ठ आदेश को स्वीकार करना चाहिए और उसका पालन करना चाहिए। मन को नियंत्रित करने का प्रभाव ये होता है कि व्यक्ति स्वचालित रूप से परमात्मा या परमात्मा के आदेश का पालन करता है। चूँकि ये दिव्य स्थिति कृष्ण भावनामृत में रहने वाले व्यक्ति को तुरंत प्राप्त हो जाती है, भगवान का भक्त भौतिक अस्तित्व के द्वंद्वों अर्थात संकट और खुशी, ठंड और गर्मी आदि से अप्रभावित रहता है। ये अवस्था व्यवहारिक समाधि या तल्लीनता है उच्चतम। bhagavad gita छह दशमलव सात। भगवान सबके हृदय में स्थित हैं और सेवक की मनोवृत्ति के अनुसार आदेश देते हैं। हालांकि भगवान अभक्तों और भक्तों को अलग-अलग आदेश देते हैं। गैर भक्त सर्वोच्च भगवान के अधिकार को चुनौती देते हैं और इसलिए भगवान इस तरह से आदेश देते हैं कि गैर भक्त भगवान की सेवा, जीवन दर्शन भूल जाते हैं और प्रकृति के नियमों द्वारा दंडित होते हैं। लेकिन जब कोई भक्त बहुत ईमानदारी से भगवान की सेवा करना चाहता है तो भगवान अलग तरीके से आदेश देते हैं। श्रीमद् भागवत सात दशमलव पाँच बारह।